Hey what's up guys, hope you all are doing fine. So यार आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसा कि यार सब लोग को पता है और मैं काफ़ी लेट बना रहा हूँ वीडियो। जैसा कि थंबनेल और टाइटल में आप लोग देख लिए होंगे, लाइक K T M अपनी नई बाइक लॉन्च करने वाली है और वो है आर सी सीरीज़ में। लाइक ड्यूक नहीं है वो, K T M R C series में है, like R C three ninety, R C two hundred और R C one twenty five. तो इसका फ़ोटो लीक हो गया था और वायरल हो गया था, जो कि दिल्ली में इसका टेस्ट हो रहा था, तो वहाँ से फ़ोटोज़ और वीडियोज़ वायरल हो गए हैं। तो उस बेस पे लोग देख रहे हैं और उसका बिल्कुल लुक चेंज कर दिया गया है और जो K T M लवर है, जो आर सी लवर है, उनको बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है। तो फिलहाल आज इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं, लाइक कब आ रही है गाड़ी, फाइनली कब आने वाली है। अगर आप लेने वाले हो आर सी और लाइक कंफ्यूज हो कि ये वाला मॉडल लें या फिर थोड़ा सा वेट करके वो नया वाला मॉडल लें, या फिर अगर आप कंफ्यूज हो कि लाइक क्या पता वो लॉन्च होने के बाद ये वाली कंपनी क्लोज़ कर देगी मैन्युफैक्चरिंग इसकी, या फिर ये रहेगा, तो सारा डाउट इसमें क्लियर करेंगे हम लोग, प्राइस रेट एंड ऑन सब कुछ डिस्कस करेंगे। सो चैनल पे नहीं हो तो चैनल पे सब्सक्राइब करो और यार प्लीज़ मेरे इंस्टाग्राम पे ज्वाइन हो जाओ, क्योंकि वहाँ पे अच्छे से बातचीत हो जाती है। और एक बात और बता दूँ, मैंने इस यूट्यूब शॉर्ट्स का अलग से चैनल बना रखा है जिसमें डेली इन्फॉर्मेटिव तीन से चार वीडियो आया करती हैं, तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब करो, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के टॉप में डाल दिया है। तो शॉर्ट वीडियो देखने के लिए आप लोग उस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और अभी फ़िलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's get started. So guys first of all बात करते हैं आरसी के नए वाले लुक के बारे में। तो यहाँ पे मैं फ़ोटो डाल दूंगा, इमेज डाल दूंगा उसका, और ये देख सकते हैं आरसी का लुक। और इवन मैं आप लोग मेरे यूट्यूब पे अगर एक्टिव होंगे तो मैंने स्टोरी वहाँ पे भी डाला था, लाइक इस पे वीडियो आपको देखनी है तो आप लोग बताओ, मैं वीडियो लेकर आऊँगा। तो बहुत सारे लोगों ने उस पर कमेंट किया था कि हाँ वीडियो चाहिए, that's why मैं ये वीडियो में शूट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ये फ़ोटो डाल दूँगा, देख लो कुछ ऐसी लुक आने वाली है। और K T M लवर्स बिल्कुल लाइक डर से गए हैं कि अगर ऐसे लुक लॉन्च करेगा तो फिर आरसी लवर कहाँ जाएंगे यार, वो कहीं के नहीं रहेंगे, क्योंकि आरसी ऐसी गाड़ी है, ये टू हंड्रेड सेगमेंट में, मतलब कि इसका जो लुक है इस वजह से ही गाड़ी फेमस है और जानी जाती है। जो कि नया लुक वायरल हुआ है, जो पिक्चर्स वायरल हुई हैं, तो उसमें क्या है गाइस कि पूरा लुक इसका चेंज कर दिया गया है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या क्या चेंजेस है वो मैं बता दूँ आप लोग को। जैसे कि ये पुरानी वाली आरसी सीरीज़ में आपको देखने को मिलता है dual D R L headlight setup इसमें है, और उसमें उसने टोटल चेंज करके जैसे कि पिक्चर में दिख रहा होगा आपको, उसमें सिंगल हेडलाइट है और प्लस इसमें जो इंडिकेटर है, फ्रंट इंडिकेटर, वो मिरर में दिया है, बट वहाँ इंडिकेटर बॉडी में ही दिया है, बॉडी पार्ट में ही इनबिल्ड कर दिया है। और डी आर एल का कोई ऑप्शन नहीं है वहाँ पे। और फ्रंट लुक इसका थोड़ा अच्छा लगता है, यूनिक लगता है, उसका बिल्कुल बेकार सा कर दिया है। और एक चीज़ और जो कि K T M को ख़ास बनाती है आरसी को, इसकी सीट। ये सीट यार काफ़ी यूनिक और काफ़ी ख़ास बनाती है। गाड़ी कहीं भी खड़ी होती है तो लोग पूछने लगते हैं कि भाई ये सीट है या कुछ और है, तो भाई बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये सीट है। तो इस वजह से ही K T M R C थोड़ी फेमस है, बट नए वाले लुक में उसने पूरा चेंज कर दिया है सीट को और इसमें स्प्लिट सीट डाल दिया है। लाइक दो सीट है जैसा कि पिक्चर में आप लोगों को दिख रहा होगा। तो ये सब जो लुक्स हैं इसके वजह से यार के टी एम फ़ैन जो हैं, आर सी फ़ैन जो हैं, वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो गए हैं और बिल्कुल लाइक हेट कर रहे हैं ऐसे पिक्चर्स को। और मैंने इंस्टाग्राम पे भी डाला था कि दोनों में से कौन सा बाइक आप पसंद है आप लोग को, तो सब लोगों ने इसको रेट दिया था क्योंकि ये मॉडल सबको अच्छा लगता है और ये ही क्रेज़ लेके आया था स्पोर्ट्स बाइक का, लाइक काफ़ी अच्छा और काफ़ी लेजेंड है K T M R C का। तो और एक बात बात कर लेते हैं, लाइक जैसे कि बहुत से लोग ये कमेंट कर रहे थे कि क्या अगर नई वाली मॉडल लॉन्च हो जाएगी तो क्या आरसी पुरानी वर्जन जैसे कि ये वाली ये कंपनी बंद कर देगी। तो भाई इस पर फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता दूं कि के टी एम ने ऑफिशियली कोई भी अपडेट नहीं दिया है, लाइक इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, कहीं भी कोई भी अपडेट के टी एम ने नहीं शेयर किया है, ना तो कोई पिक्चर्स की ऐसा कुछ बाइक लॉन्च करने वाला है, बट उसका मॉडल और गाड़ी का टेस्टिंग का वीडियो वायरल हो गया था। तो ये तो श्योर है कि बाइक आ रही है भाई, नई वाली आरसी आ रही है, बट अभी कुछ अपडेट नहीं है कि कब आएगी, कब तक आएगी, और ये भी अपडेट नहीं है कि ये वाली वर्जन बंद हो जाएगी, इसकी मैन्युफैक्चरिंग बंद हो जाएगी, ऐसा कुछ भी अपडेट नहीं है। और प्राइस एंड ऑल की बात करें तो ऑफ कोर्स यार, जैसे कि B S four to B S six में कन्वर्ट किया तो प्राइस इंक्रीज़ हुआ, तो बी एस सिक्स से नए वाले में कन्वर्ट करेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि प्राइस इंक्रीज़ करेगा, प्राइस उसका बढ़ेगा। तो ये मत सोचना कि प्राइस ड्रॉप होगा, प्राइस जो भी है, लाइक इसका प्राइस तो अभी two lakh forty five fifty कहीं कहीं सिक्सटी ऐसे बिक रहा है ये, तो उससे एवा भी रहेगा नया वाले का। बट एक चीज़ मैं बता दूं कि लाइक अगर ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, अगर दो हज़ार इक्कीस में लॉन्च करता है या फिर दो हज़ार बाईस की स्टार्टिंग में लॉन्च करता है, तो मेरे को जहाँ तक ऑब्जर्वेशन, मैं अपनी ऑब्जर्वेशन बता रहा हूँ कि नए वाली मॉडल भी ये ऑप्शन में रखेगा, क्योंकि के टी एम को भी पता लग गया होगा, के टी एम वालों को, कि लाइक उनकी मॉडल्स को लोग कितने लाइक कर रहे हैं, कितने डिसलाइक कर रहे हैं। तो इस हिसाब से मैं जज कर रहा हूँ और बता रहा हूँ कि नए वाले मॉडल जो है वो आएगी, बट पुरानी वाली मॉडल भी रहेगी। तो आप लोग को घबराने की ज़रूरत नहीं है, इतना जल्दी मैन्युफैक्चरिंग नहीं बंद करने वाली कंपनी इसका, तो ये भी अवेलेबल हो जाएगा आप लोग के लिए। सो, ये थी वीडियो, और इस पर कोई सी भी टॉपिक लाइक और कोई सी वीडियो चाहिए होगी इस टॉपिक पे तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ, या इंस्टाग्राम पे आओ, अच्छे से बातचीत हो जाती है। तो गाइज इस वीडियो का एंड करते हैं। See you guys in the next video. Bye, take care, peace and love.